Welcome to Achievers Academy. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TRANSPORTATION सिस्टम इन ह्यूमन, किस तरह से ह्यूमंस में TRANSPORTATION होता है। हमने पिछले वीडियोस में न्यूट्रिशन देख रखा है, रेस्पिरेशन देख रखा है और आज हम देखने वाले हैं TRANSPORTATION। उसका ये पहला पार्ट है और इसमें आज हम फोकस करने वाले हैं HUMAN HEART पर। तो आज हम पूरी तरह से बात करेंगे HUMAN HEART के बारे में कि Heart का स्ट्रक्चर क्या और किस तरह से इसकी फंक्शनिंग है। देख लेते हैं TRANSPORTATION में हमारे क्या-क्या सिस्टम है। हमारे TRANSPORTATION में, ह्यूमंस के TRANSPORTATION में दो सिस्टम होते हैं। एक होता है आपका सर्कुलेटरी सिस्टम और एक होता है आपका लिम्फेटिक सिस्टम। ठीक हो गया। सर्कुलेटरी सिस्टम जो है हमारा, उसका मेन जो सब्सटेंस है जो कि ट्रांसपोर्ट करता है चीज़ों को, वो क्या आपका ब्लड हो गया। ब्लड ही सारी चीज़ों को इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करता है। अब देखो, हमने अपने वीडियोस में, पिछले वीडियोस में हमने पढ़ लिया था, हमने न्यूट्रिशन पढ़ लिया है और हमने रेस्पिरेशन भी पढ़ लिया है। ठीक है, तो मैंने क्या बताया था कि न्यूट्रिशन में क्या होता है, हम फूड लेते हैं और वो फूड डाइजेस्ट होता है और डाइजेस्ट होने के बाद में सेल्स में जाता है। कहाँ जाता है? सेल्स में। और रेस्पिरेशन में क्या होता है, हम ऑक्सीजन लेते हैं और ऑक्सीजन जो है वो सेल्स तक जाती है लंग्स के थ्रू। तो ये फूड जो हमारा सेल्स तक जा रहा है आफ्टर डाइजेशन, ये ऑक्सीजन जो सेल्स तक जा रही है वो किसके थ्रू जा रही है? ये सब चीज़ें थ्रू ब्लड ही ट्रांसपोर्ट होती हैं। तो हमारा जो मेन टिश्यू है, कनेक्टिव टिश्यू है ब्लड, ये आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ रखा है, ये ब्लड है जो कि हमारा सब्सटेंसेस को ट्रांसपोर्ट करता है। क्योंकि देखो पूरी बॉडी इतनी बड़ी बॉडी होती है, अब ऑक्सीजन मैंने नाक से ली, खाना हमने मुंह से खा के स्टमक तक गया, वहाँ डाइजेस्ट हुआ स्मॉल इंटेस्टाइन में, फिर वो सेल्स में चला गया। तो उसको केवल ऐसा तो है नहीं कि केवल आसपास का एरिया कवर करना है, उसको सिर से लेकर के नीचे टो तक जाना है, चाहे वो ऑक्सीजन है चाहे फूड है। तो कोई ऐसा सब्सटेंस होना चाहिए जो ट्रांसपोर्ट करेगा, तो वो ब्लड है। सेकेंड थिंग, जब हमारी रिएक्शंस चलती हैं, जैसे हम घर में भी जब यदि सपोज कुकिंग ही कर रहे हैं तो कुकिंग करने में भी कितना वेस्ट जनरेट होता है, तो उसी तरह से जब हमारी बॉडी के अंदर रिएक्शन चलती है वहाँ भी वेस्ट जनरेट होता है, तो उस वेस्ट को भी कौन ट्रांसपोर्ट करता है? ब्लड। तो ब्लड हो गया, फिर ब्लड वेसल्स हैं, ब्लड कैसे ट्रांसपोर्ट करते हैं? बॉडी में ऐसे ही तो नहीं फैला रहता है ब्लड, ब्लड के लिए बाकायदा वेसल्स होती हैं और ये वेसल्स जो हैं वो पाइप्स की फॉर्म्स में या ट्यूब्स की फॉर्म्स में होंगी, ठीक है ना। और Heart जो कि अब ब्लड को फ्लो करने के लिए कुछ चीज़ होनी चाहिए जो उसको पंप करेगा, तो वो है HUMAN HEART। और ये HUMAN HEART ही हम आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। हम क्या पढ़ने वाले हैं आज? HUMAN HEART।
वेसल्स हमारी आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज तीन तरह की होती है। ये सब हम डिटेल में पढ़ेंगे अपने अगले वीडियोस में, ठीक है। फिर हमारा एक और सिस्टम होता है जो कि होता है हमारा लिम्फेटिक सिस्टम। लिम्फेटिक सिस्टम का जो मेन जो सब्सटेंस है, जैसे इसमें ब्लड है सर्कुलेटरी सिस्टम में, लिम्फेटिक सिस्टम में क्या आपका लिम्फ हो गया। लिम्फ लिम्फेटिक वेसल्स में ट्रेवल करता है, ये ट्रांस जो है वो मूव करता है, और लिम्फ नोड्स होती हैं। तो ये सब भी हम पढ़ेंगे, लिम्फेटिक सिस्टम को भी पढ़ेंगे हम, ब्लड और ब्लड वेसल्स को भी पढ़ेंगे, और साथ में हम एक और वीडियो में TRANSPORTATION इन प्लांट्स भी पढ़ेंगे। तो ये सब आपका अच्छे से कवर हो, इसलिए अलग-अलग वीडियोस में आप देखोगे आपको अच्छे से सब चीज़ें समझ में आएंगी। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं HUMAN HEART. तो ये हमारा HUMAN HEART हो गया। ये बिल्कुल इसी तरह से होता है। ये जब आप अपनी यदि फिस्ट बनाओगे, जिसको मुट्ठी बोलते हैं, तो ये जस्ट फिस्ट के साइज़ का होता है, ठीक है ना। साइज़ क्या है इसका, लाइक का फिस्ट, फिस्ट के साइज़ का होता है ये। अब इसमें देख लेते हैं इसके स्ट्रक्चर्स क्या क्या हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर, यहाँ पर आपको फोर chambers दिख रहे हैं। सबसे पहले ये जो अंदर का पोर्शन है, ये एक ब्लू कलर का पोर्शन दिख रहा है ये कंप्लीट, और ये आपको दिख रहा है एक पिंक कलर का पोर्शन, ठीक है ना। तो ये हमारा लेफ्ट साइड हो गया, ये हमारा लेफ्ट पोर्शन है। तो इस चीज़ को याद रखना है, इधर का पोर्शन क्या होगा हमारा लेफ्ट का पोर्शन होगा, और इस तरफ का पोर्शन क्या होगा हमारा राइट का पोर्शन होगा, ठीक है। जब हम सपोज हम सामने खड़े हैं तो हमारा इस तरह से ये पोजीशन आता है, तो कभी भी डायग्राम्स में कंफ्यूज मत करना। अब इसमें फोर chambers हैं। ये देखो, एक चैम्बर ये हो गया अपर साइड में, एक ये हो गया आपका लोअर साइड में। तो लेफ्ट में दो chambers हो गए, एक अपर हो गया, एक लोअर हो गया। इसी तरह से राइट में भी क्या हो गया, एक अपर हो गया और एक लोअर हो गया। इसको मैं रादर देन वन लिखने के फिर थ्री लिख देती हूँ। तो इस तरह से क्या हमारे फोर chambers हैं कुल मिला के। तो हमारे Heart में क्या है, फोर chambers हैं। तो ये जो फोर chambers हैं ये कितने हो गए हमारे, टू अपर हो गए और टू लोअर चैम्बर हो गए, दो अपर चैम्बर हो गए और दो लोअर चैम्बर हो गए, ठीक है। अपर चैम्बर में देखो ये हो गया आपका एक left atrium हो गया, इसको हमने कहा left atrium, what it is, left atrium, ठीक है। और ये वाला क्या हो गया आपका, right atrium हो गया, right atrium, ठीक है। इसी तरह से ये जो सेकंड चैम्बर लिखा है मैंने, ये नीचे है, लोअर है, ये हो गया आपका लेफ्ट, क्योंकि लेफ्ट साइड में इसलिए left ventricle हो गया, ठीक है। और ये वाला जो हो गया फोर्थ चैम्बर जो लिखा है मैंने, ये हो गया आपका right ventricle, right ventricle. अब इसके बाद में देखो यहाँ पर क्या है, ये जो आपको दिख रहा है स्ट्रक्चर, दिस वन, ये क्या है, ये मसल्स हैं। Heart एक्चुअली muscular organ है, और ये मसल्स कौन सी हैं, ये cardiac muscles हैं। कौन सी मसल्स हैं, cardiac muscles. ठीक हो गया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ये बीच में इसके ये जो दिख रहा है ये पोर्शन, ये क्या है, ये एक वॉल है। ये दिख रहा है ना, बिल्कुल क्लियरली अलग है लेफ्ट पोर्शन और राइट पोर्शन। तो कौन अलग कर रहा है, ये है आपका सेप्टम। ये वॉल है एक, सेप्टम कहलाता है ये, और सेप्टम डिवाइड, सेपरेट करता है दोनों को, लेफ्ट और राइट को। ठीक है, तो सेप्टम लेफ्ट और राइट सारे chambers को आपके सेपरेट करता है। तो हमने देख लिया, chambers देख लिए, फोर chambers हैं, और ये पिंक कलर दिख रहा है, मीन्स ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। ठीक है, पिंक कलर का मतलब दिखा दिया है आपको ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। ऐसा होता नहीं कि ब्लू कलर का ब्लड है, लेकिन सिर्फ आपको दिखाने के लिए किया है कि ये पोर्शन आप समझ लो लेफ्ट साइड में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, और ये जो राइट साइड है जो पूरा ब्लू कलर है, जहाँ जहाँ ब्लू कलर है मतलब आपको क्या दिखाना चाहा है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। ठीक है, तो हमारे Heart में एक साइड के chambers में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, जो कि हमारा ऑक्सीजन कहाँ से आती है, लंग से आती है, तो वो ब्लड लंग से आता है और पूरे बॉडी में जाता है। और एक साइड से जो हमारा जो ये ब्लू वाला पोर्शन है, यहाँ पर क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड दोनों ब्लड रहते हैं। अब हमें यहाँ पर कुछ और दिख रहा है, ये क्या पोर्शन है, ये जो दिख रहा है आपको, ये क्या है आपके, ये फोर वॉल्व्स हैं, ये one two three and four, four valves हैं। अब ये फोर वॉल्व्स कहाँ कहाँ पर हैं, देखो ये दो चैम्बर मैंने बताया, ये फर्स्ट एंड सेकंड के बीच में एक वॉल्व हो गया, एक तो ये वॉल्व हो गया आपका फर्स्ट और सेकंड चैम्बर के बीच में, एक वॉल्व हो गया आपका थर्ड एंड फोर्थ के बीच में, यानी दो वॉल्व्स हो गया आपके atrium और वेंट्रिकल के बीच में। ठीक है, तो ये दो वॉल्व्स हो गए आपके, और दो वॉल्व्स कहाँ पर हैं आपके, ये जो वेसल्स जा रही हैं, ये आपको दिख रहे हैं, ये पाइप जैसे जो जा रहे हैं इनमें है। अब देखो इनका क्या काम होता है, ये भी हम बाद में डिटेल में देखेंगे, अभी सिर्फ स्ट्रक्चर देख लो। तो यहाँ पर फोर वॉल्व्स हो गए हमारे। फिर हमको ये कुछ पाइप जैसे दिख रहे हैं जिनमें ये एरो भी बने हैं कि यहाँ पर ब्लड आ रहा है। देखो अंदर की ओर एरो बने हैं, मतलब यहाँ पर ब्लड आ रहा है। और ये जो बाहर की साइड एरो दिख रहे हैं मीन्स Heart से ब्लड जा रहा है। ठीक है, तो Heart से किस वेसल के थ्रू ब्लड जाएगा और किस वेसल के थ्रू आएगा उसको देख लेते हैं। ये भी जाने वाला हो गया। तो आ रहा है किसके थ्रू, ये है आपका पल्मोनरी वेन, जो रेड कलर की दिख रही है ये, ये क्या आपकी pulmonary vein, this is pulmonary वेन, ठीक है। तो ये जो है आपकी लेफ्ट साइड में है, लेफ्ट लंग से ब्लड आ रही है, और ये भी आपकी पल्मोनरी वेन ही है, ठीक है, क्योंकि ये भी रेड कलर की है आपकी और ये राइट लंग से लेकर के आ रही है ब्लड को। और ये जो दिख रहा है आपको, ये एरोज जो दिख रहे हैं, ये ऊपर जो पाइप दिख रहे हैं, ये क्या आपका एओर्टा है। एओर्टा लार्जेस्ट वेसल है, it is the largest vessel और लार्जेस्ट आर्टरी कर दो इन आवर बॉडी। तो हमने अब तक देख लिया left atrium होता है, उसके नीचे left ventricle होगा, बीच में एक वॉल्व होगा, ये वॉल्व है। इसी तरह से right atrium होगा, right ventricle होगा, बीच में एक वॉल्व होगा। फिर हमने देखा पल्मोनरी वेन है, ये पल्मोनरी वेन क्या कर रही है, ब्लड ला रही है लंग से हार्ट में। और ये हमने देखा एओर्टा, एओर्टा देखो यहाँ से जा रही है, ये एओर्टा का आपका दिख रहा है एरो, राइट। तो ये एओर्टा जो यहाँ से जा रही है, ये ब्लड कहाँ लेकर जा रही है आपका बॉडी ऑर्गेन्स में। ये एओर्टा का, ये सब एओर्टा है, ये क्या है ये आपका एओर्टा। तो एओर्टा आपका क्या लेकर जा रही है, आपकी बॉडी ऑर्गन्स में ब्लड को ले जा रही है। तो ये देख लिया। अब ये देखते हैं ये ब्लू कलर के स्ट्रक्चर क्या है। ये एक दिख रहा है आपको, ये ऊपर स्ट्रक्चर, यहाँ से ब्लड जा रहा है, ये क्या आपका वेना कैवा, वेना कैवा। और यहाँ से भी ब्लड आ रहा है, ये भी वेना कैवा है, ठीक है। तो ये जो वेना कैवा है, ये दो तरह की होती हैं, जो ऊपर की बॉडी से कलेक्ट करेंगे उसको कहेंगे हम सुपीरियर, जो हमारा बॉडी के ऊपर के पोर्शन से कलेक्ट करके लाएंगे ब्लड को सुपीरियर वेना कैवा बोलेंगे, और जो नीचे लोअर पोर्शन से उसको बोलेंगे इंफीरियर वेना कैवा। तो ये हमारा क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि किस पोजी-, किस पार्ट से कौन सी वेना कैवा ब्लड कलेक्ट करती है। अब बच गया हमारा ये pulmonary artery, this is pulmonary artery. Pulmonary artery क्या है, ये देखो यहाँ right ventricle से इसने ब्लड को लिया, ये वॉल्व यहाँ भी है, और यहाँ से फिर ये कहाँ ले जाएगी, लंग्स में ले जाएगी ब्लड को। तो ये हमारा पूरा एक स्ट्रक्चर हो गया। और ये दो वॉल्व्स यहाँ पर प्रेजेंट है, एक एओर्टा में और एक ये पल्मोनरी आर्टरी में। क्योंकि देखो हमारा atrium से ब्लड आया वेंट्रिकल में, तो वॉल्व का काम क्या होता है कि ब्लड को फिर से वापस ना जाने पाए। ब्लड यदि एक बार वेंट्रिकल में आ गया मीन्स उसका बैकवर्ड फ्लो नहीं होगा, तो वो आगे जाएगा, फिर आगे कहाँ जाएगा, वेंट्रिकल से एओर्टा के थ्रू जाएगा। अब यदि एओर्टा में जा रहा है तो वहाँ भी तो उसको बैकवर्ड फ्लो नहीं चाहिए ना, तो वहाँ भी एक वॉल्व हो गया, वो वॉल्व उस बैकवर्ड फ्लो को रोकेगा यहाँ पर भी। उसी तरह से पल्मो यहाँ पर right atrium और right ventricle के बीच में हो गया, ठीक है, ये right ventricle हो गया और right atrium, right atrium हो गया, ये right ventricle हो गया, इनके बीच में भी ये वॉल्व हो गया। तो यही यहाँ से जब ब्लड यहाँ पर आया तो ये वापस नहीं जाएगा। अब ये ब्लड कहाँ जाएगा, ये इसके थ्रू जाएगा, ये पल्मोनरी आर्टरी है, इसके थ्रू जा रहा है लंग्स में। तो जब ये लंग्स में जा रहा है तो इसको वापस ना आए, इसलिए यहाँ पर ये आपका वॉल्व होता है, दिस इज द वॉल्व। इसी तरह से लेफ्ट वाले में यहाँ से ब्लड यहाँ पर आया और यहाँ से ब्लड इसमें से होकर के जा रहा है तो वापस ना आए, इसलिए यहाँ पर ये वॉल्व हो गया। तो वॉल्व समझ में आ गया। अब जो ब्लड वेसल्स हमारी बॉडी हार्ट में ब्लड ला रही है वो कौन कौन सी हैं? एक हो गई पल्मोनरी वेन और एक हो गई आपकी पल्मोनरी वेन हो गई एक, और एक हो गया आपका वेना केवा। ये दो लेकर आती हैं। और पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा, देखो दोनों आर्टरीज हैं, वो लेकर जा रही हैं और वेन्स ला रही हैं। अब इसमें एक चीज़ और देखना है, सेप्टम की प्रेजेंस बताई थी मैंने आपको कि ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को अलग रखेगा। फिर ये जो वॉल है, ये देख रहे हो ना, ये वॉल यहाँ नीचे बहुत थिक है, यानी वेंट्रिकल की वॉल थिक है और atrium की वॉल थिन है। तो ऐसा क्यों है? देखो atrium को बहुत ज़्यादा प्रेशर उसके अंदर नहीं होता है, क्योंकि जब ब्लड लंग्स से आता है तो क्या होता है, atrium उस समय रिलैक्स पोजीशन में होता है। ब्लड आया, फिर atrium कॉन्ट्रैक्ट हुआ, कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन हुआ और फिर ब्लड यहाँ वेंट्रिकल में आ गया। वेंट्रिकल उस समय रिलैक्स पोजीशन में, फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ब्लड को एओर्टा में भेजेगा। तो जिस समय ब्लड को एओर्टा में जा रहा है, ये इस तरह से यहाँ से जो ब्लड जा रहा है, तो यहाँ पर बहुत सारा प्रेशर होता है। तो उस प्रेशर को वेयर करने के लिए कि वेंट्रिकल की जो वॉल्स हैं वो उस प्रेशर को वेयर कर पाएँ, तो ये जो वॉल्स हैं वेंट्रिकल की वो थिक होती हैं दोनों वेंट्रिकल में, क्योंकि यहाँ भी प्रेशर से ही यहाँ से ब्लड जाएगा। ठीक है, तो हमेशा याद रखना जब भी रिलैक्स पोजीशन में है एक चैम्बर, जैसे atrium रिलैक्स पोजीशन में है, ब्लड आएगा, फिर atrium contract करेगा और ब्लड वेंट्रिकल में जाएगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये उस ब्लड को बॉडी ऑर्गन्स में भेजेगा। यदि एओर्टा के थ्रू जा रहा है तो बॉडी ऑर्गन्स में जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जाएगा तो लंग्स में जाएगा। ठीक हो गया, समझ में आ गया, वेरी गुड, क्लियर हो गया, गुड। अब हम देखेंगे यहाँ पर फ्लो चार्ट, जिसमें हम देखेंगे कि ब्लड किस तरह हार्ट के थ्रू पास होता है, ठीक है, और किस तरह से बॉडी ऑर्गन्स में जाता है, कौन सी वेसल उसको लेकर जा रही है हार्ट में ब्लड को और कौन सी हार्ट से लेकर आ रही है। तो एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जो आर्टरीज होंगी वो हार्ट से लेकर जाएंगी और जो वेन्स होंगी वो हार्ट में ब्लड को लाएंगी। तो ये सपोज मैंने यहाँ पर बनाया लंग्स, ठीक है। अब लंग से ब्लड कैसे जाता है? लंग से ब्लड हमेशा, ये हमारा हो गया left part of the heart and this one is the right part of the heart, ठीक है। अब लंग से हमारा ब्लड कहाँ पर आया? Left atrium में आया। ये क्या मेरा left atrium, what it is, लिख लो इसको left atrium, ठीक है। अब किस वेसल के थ्रू आएगा ये भी देख लेते हैं हम। यहाँ पर कौन सा ब्लड आ रहा है ये भी देखना है। तो ये आता है आपका पल्मोनरी वेन के थ्रू। ये ब्लड किस वेसल के थ्रू आता है? Pulmonary vein.
और कौन सा ब्लड आ रहा है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है हमारा पल्मोनरी वेन के थ्रू, कहाँ पर आया? left atrium में। left atrium जिस समय ब्लड आ रहा है उस समय किस पोजीशन में? रिलैक्स पोजीशन में जब ब्लड आ रहा है। और जब ब्लड यहाँ से पास होगा तब किस पोजीशन में जाएगा? ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा उस समय। ठीक हो गया। अब जब ये लेफ्ट वेंट्रिक, left atrium से left ventricle में आएगा तो इसके बीच में, दोनों के बीच में क्या है यहाँ पर? वॉल्व है। ठीक है, ये वॉल्व क्या है? रोकेगा ब्लड को, प्रिवेंट करेगा बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड। ये मेरा क्या हो गया? left ventricle हो गया। ठीक है, अब इस left ventricle में ब्लड आया, ये वॉल्व हो गया, सपोज इसको मैंने वॉल्व वन कर दिया, तो वॉल्व का काम क्या है? प्रिवेंट, लिख लो यहाँ पर, नहीं आप भूल जाओगे, prevent the backward flow of, backward flow of blood. ठीक है, ये ब्लड के बैकवर्ड फ्लो को रोकेगा। जैसे हमारे घरों में पाइप होते हैं, आप, आप पानी को सपोज वो कर रहे हो, मोटर से खींच रहे हो, तो कुछ वॉल्व्स लगे होते हैं जिससे कि उसका बैकवर्ड फ्लो ना हो। तो उसी तरह से वॉल्व्स का फंक्शन हमारी बॉडी के अंदर होता है। ये वॉल्व्स होते हैं हमारे इन दोनों atrium और वेंट्रिकल के बीच में, और ये अब वेंट्रिकल में ब्लड आ गया मीन्स श्योर इंश्योर करते हैं कि हाँ अब ये वापस left atrium में नहीं जाएगा। अब left atrium से जो हमारा, अ, ब्लड है वो कहाँ जा रहा है? एओर्टा में जा रहा है, सॉरी, एओर्टा इसको लेकर जा रही है, और कहाँ जा रहा है? ये बॉडी ऑर्गन्स में जा रहा है। ठीक हो गया, बॉडी ऑर्गन्स में। तो ये एओर्टा ले आई ब्लड को कहाँ पर? बॉडी ऑर्गन्स में। अब जितने भी बॉडी ऑर्गन्स हैं वहाँ पर जा रहा है ब्लड हमारा एओर्टा के थ्रू, जो कि लार्जेस्ट वेसल है। तो हमने क्या देखा कि वेंट्रिकल से ब्लड किसके थ्रू जा रहा है? एओर्टा, जो कि आपकी आर्टरी है। ठीक है, और ये पल्मोनरी वेन क्या कर रही है? ब्लड को ला रही है। अब हम देखेंगे बॉडी ऑर्गन में, अब हमने पढ़ा था रेस्पिरेशन में कि जब एओर्टा, जब हमारे ऑक्सीजन जाती है तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यानी ब्लड ऑक्सीजन को कैरी करके तो ला रहा है ये लंग से। देखो अब जब ये हमारी बॉडी ऑर्गन्स में है वहाँ पर तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी ना आफ्टर रेस्पिरेशन, तो ये तो कंटिन्यूस प्रॉब्लम प्रोसेस चल रही है, तो वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड है, वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड कौन लेकर आएगा? वेना केवा। तो अब यहाँ पर किसका काम आ गया? वेना केवा का। और वेना केवा कहाँ पर लेकर आएगा? अगेन ये right atrium में लेकर आएगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर कौन सी वेसल लेकर आ रही है ब्लड को? वेना केवा।
हमने पढ़ा था कि जो सुपीरियर वेना कैवा है वो ऊपर के पार्ट से बॉडी के लेगी ब्लड को, और जो इंफीरियर वेना कैवा है वो नीचे के बॉडी पार्ट से लेगी। और कौन सा ब्लड है ये? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये भी लिख लो, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अब कहाँ पर आ गया? ये आ गया हमारे right atrium में। right atrium में हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, ठीक हो गया। अब right atrium से अगेन वही चीज़ चलेगी, यहाँ पर वॉल्व टू है, ये भी प्रिवेंट करेगा बैकवर्ड फ्लो का। कब? जब ब्लड हमारा कहाँ आ रहा है? right ventricle में आ रहा है, ठीक है। अगेन वही चीज़ चलेगी कि जो आपका right atrium रिलैक्स होगा तब वहाँ पर ब्लड आया और right atrium ने कॉन्ट्रैक्ट किया, right ventricle में आ गया ब्लड। right ventricle उस समय किस में है? रिलैक्स पोजीशन में है, ठीक है। तो अब वेंट्रिकल में ब्लड आ गया। अब right ventricle से ब्लड कहाँ पर पंप होगा? हमने पढ़ा था वहाँ पर पल्मोनरी आर्टरी हमने देखी थी, तो ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू कहाँ पर जाएगा ब्लड? लंग्स में जाएगा, ठीक है। ये किसके थ्रू जा रहा है यहाँ पर लंग्स में? Through pulmonary artery, pulmonary artery. तो इसके थ्रू ब्लड कहाँ पर गया आपका? लंग्स में। तो देखो बहुत ध्यान से देख लो ये चीज़ कि जो आपकी पल्मोनरी मतलब आर्टरीज क्या है, वो ब्लड को लंग से लेकर जा रही हैं, और वेन्स, ये आपकी पल्मोनरी वेन हो गई और वेना कैवा हो गई, वेन्स ला रही हैं। पल्मोनरी वेन left atrium में लाएगी ब्लड को, वेना कैवा right atrium में। एक बार फिर से पूरा देख लो, लंग्स में ऑक्सीजन होती है, यहाँ से ऑक्सीजन वाला ब्लड आया, कहाँ पर आया? left atrium में। left atrium से कहाँ पर आया ब्लड? left ventricle में आया। left ventricle से ब्लड कहाँ गया? एओर्टा के थ्रू बॉडी ऑर्गन्स में गया। बॉडी ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वेना कैवा के थ्रू कहाँ पर आया? right atrium में आया। right atrium से कहाँ पर आया? right ventricle में आया। वॉल्व्स, दोनों वॉल्व्स क्या इंश्योर करते हैं? Prevent the backward flow of the blood. और यहाँ पर एओर्टा के भी बेस में आपने देखा था कि वेंट्रिकल के पास यहाँ पर भी एओर्टा में भी वॉल्व होता है, और इधर जो पल्मोनरी आर्टरी है यहाँ पर भी एक वॉल्व देखा था। तो जैसे जैसे ब्लड आगे बढ़ रहा है ये इंश्योर करते हैं कि हाँ ब्लड वापस नहीं आएगा उस जगह पर फिर से, ठीक हो गया। बॉडी ऑर्गन से वेना कैवा ने ब्लड को कलेक्ट किया, इंफीरियर वेना कैवा ने हमारे lower portion of the body से ब्लड को कलेक्ट किया है, और जो सुपीरियर वेना कैवा है उसने हमारा जो अपर पार्ट है बॉडी का वहाँ से ब्लड को कलेक्ट किया। कहाँ लाया ब्लड को? right atrium में। याद रखना है, यहाँ पर ये एरो देखो मैंने ध्यान से बनाना है आपको, जैसे मैंने बना रखा है, ऊपर ही आएगा atrium में, यहाँ वेंट्रिकल में मत जोड़ देना। फिर right atrium से कहाँ पर आएगा ब्लड? right ventricle में आएगा, और right ventricle से कहाँ पर गया? लंग्स में गया। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड आया, ये ऑक्सीजन वाला आया। राइट साइड में हमारे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मूव करेगा ब्लड Heart में, और जो लेफ्ट साइड है उसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये इस तरह से हमारा क्या होता है, ये क्या कहलाता है आपका double circulation कहलाता है, double circulation, क्योंकि ब्लड जो है ना वो दो बार हमारे में फ्लो हो रहा है, एक ही साइकिल में दो बार ब्लड का फ्लो हो रहा है, एक बार लेफ्ट chambers में से और राइट में से, तब जाके ये कंप्लीट हो रहा है साइकिल। तो इसको हम बोलते हैं double circulation. तो एक तो ये समझ लो कि double circulation हमारे अंदर होता है, दूसरा हमारे अंदर फोर chambers होते हैं। अब जैसे फिश हैं या रेप्टाइल्स हैं, यहाँ पर मैं इसलिए ये चीज़ कर रही हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन आता है कई बार आपके में कि why do we have four chambers. ठीक है, fishes have two chambers, reptiles have three chambers. तो देखो हम हैं मैमल्स, मैमल्स होते हैं वार्म ब्लडेड एनिमल्स। तो जितने भी मैमल्स हो गए या एव्स हो गए, ठीक है, चाहे वो मैमल्स हैं और चाहे वो एव्स हैं, इनमें क्या होता है, फोर chambers होते हैं। फोर chambers की वजह से क्या होता है कि हमारा जो ऑक्सीजनेटेड है और डीऑक्सीजनेटेड है ब्लड है वो मिक्स नहीं होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो डीऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स नहीं होगा। और वो क्यों ज़रूरी है कि कोई मिक्सिंग ना हो, because we have we need lot of energy. ठीक है ना, mammals need lot of energy to maintain the temperature, क्योंकि हमारा, हम वार्म ब्लडेड हैं तो हमारी जो बॉडी टेम्परेचर है, मेंटेन द बॉडी टेम्परेचर, उसको मेंटेन करना पड़ता है। ठीक है ना, तो हमारे में कोई मिक्सिंग नहीं होगी और हम वार्म ब्लडेड हैं तो हमें बहुत सारी एनर्जी की ज़रूरत होगी। किस लिए? क्योंकि हमें अपनी बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करना पड़ता है। ठीक है, तो इसलिए हमारी बॉडी में फोर chambers होते हैं जिससे कि हमको भरपूर एनर्जी मिल पाए। इमेजिन करो यदि यहाँ पर बीच में क्या होती है, एक सेप्टम वॉल होती है, तो वो वॉल ना हो और ये ब्लड मिल जाएंगे, मिक्सिंग हो जाए सपोज इनकी, तो क्या होगा, आ, हमें भरपूर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी क्योंकि हमारे ब्लड में ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पाएगी मिक्सिंग होने की वजह से। तो हमें ज़्यादा एनर्जी चाहिए, इसलिए ऐसा होता है। जबकि फिशेज़ में या रेप्टाइल्स में उतनी एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि वो कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं, तो वो टॉलरेट कर पाते हैं mixing of oxygenated and deoxygenated blood की। तो I hope बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। ये डायग्राम आप प्रैक्टिस कर लेना, आपकी बुक में दो डायग्राम है, internal structure of heart, anatomy है हार्ट की, और एक है कि किस तरह से ब्लड, जो मैंने आपको यहाँ फ्लो चार्ट में दिखाया वही चीज़ उसमें डायग्राम में। दोनों डायग्राम अच्छे से प्रैक्टिस करना क्योंकि ये डायग्राम्स आपके कैप्शन के साथ पूछे जाते हैं, इसलिए जब याद करोगे, आप प्रैक्टिस करोगे तो कैप्शन भी याद करना, क्योंकि कई बार क्या होता है बच्चे को पूछा कुछ डायग्राम जाता है, उसको आता है बनाना बट वो दूसरा बना देते हैं because they don't learn the कि कौन से कैप्शन के अंडर में या आपने डायग्राम को प्रैक्टिस किया है। तो ये ध्यान रखना, कैप्शन के साथ डायग्राम को प्रैक्टिस करना। और जब प्रैक्टिस करोगे डायग्राम को तो ये देखना कि कौन सा आप पार्ट बना रहे हो, सपोज हार्ट बना रहे हो तो कहाँ पर left atrium है, कहाँ राइट है, पूरा सब चीज़ अच्छे से करना। और ये फ्लो चार्ट अच्छे से इसको समझ लेना, पॉज करके देख लेना, अपने आप बनाना, इसको देख करके बनाना कॉपी में, आपको समझ में अच्छे से आ जाएगा।
तो आई होप सेशन आपने एंजॉय किया होगा। Thank you for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।